हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Microbes In Sewage Treatment का टॉपिक। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो शहरों और कस्बों के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में वेस्ट बनता है डेली बेसिस के ऊपर, और इस वेस्ट का सबसे ज़्यादा और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो हिस्सा होता है वो ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है, यानी ह्यूमन का वेस्ट होता है। इस म्यूनसिपल वेस्ट वाटर को हम नॉर्मली सीवेज बोल देते हैं और सीवेज के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में ऑर्गेनिक मैटर होता है और साथ में इस ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर डिपेंड करने वाले हेट्रोट्रोफिक माइक्रोब्स पाए जाते हैं। और ये माइक्रोब्स हो सकता है पैथोजेनिक हो। पैथोजेनिक का मतलब इन माइक्रोब से अलग-अलग डिजीज़ हो सकती है। अब याद आपको रखना है कि ये इतना ज़्यादा जो वेस्ट होता है इसको हम डायरेक्टली रिवर के अंदर या कोई भी नेचुरल वाटर बॉडीज़ के अंदर एंटर नहीं करवा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया है, ऑर्गेनिक वेस्ट हैं, तो ये हमारे नेचुरल वाटर बॉडीज़ को पोल्यूट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम इनको सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में इनका जो है ट्रीटमेंट करते हैं, इनका जो है पोल्यूशन कम करते हैं, जिसके अंदर हम अलग-अलग टाइप के हेट्रोट्रोफिक माइक्रोब्स का इस्तेमाल करते हैं। इस पूरे ट्रीटमेंट को हम बोलते हैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। तो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर दो स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला जो है वो है प्राइमरी ट्रीटमेंट। प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर मेनली हम जो है फिजिकल रिमूवल करते हैं कुछ छोटे और बड़े पार्टिकल्स का। इसके अंदर दो जो है टेक्निक्स, फिल्ट्रेशन और सेडिमेंटेशन का इस्तेमाल होता है। फिल्ट्रेशन के मतलब जब जो भी आपका गटर के अंदर पानी आ रहा है उसको हम किसी जाली के द्वारा जो भी तैरती हुई चीज़ें हैं, जैसे कि प्लास्टिक है, बड़े पत्थर हैं या कोई भी ऐसी चीज़ है जिसको हम फिल्टर करके पहले रख सकते हैं, उसको पीछे ही वो रुक जाएगा, बाकी का पानी आगे निकल जाएगा। दूसरा जो स्टेप है वो है सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन के अंदर एक हम टैंक के अंदर पानी को भर देते हैं और इस टैंक के अंदर जो भी ग्रिट है, ग्रिट का मतलब मिट्टी और छोटे पत्थर है, वो तो नीचे बैठ जाएंगे और जो हमारा केवल पानी जो है, जो लिक्विड है वेस्ट वाटर, वो ऊपर बच जाएगा और इसको हम बोलते हैं प्राइमरी एफ्लुएंट। तो इसमें हम याद रखना है प्राइमरी ट्रीटमेंट एक जो है फिजिकल रिमूवल होता है पार्टिकल्स का, इसके अंदर फिल्ट्रेशन और सेडिमेंटेशन आते हैं। फिल्ट्रेशन के अंदर जो भी फ्लोटिंग डेबरीज हैं, जो भी तैरती हुई चीज़ें, उनको हम बार-बार फिल्टर करके अलग कर देते हैं। और सेडिमेंटेशन के अंदर जो ग्रिट है, मिट्टी और पत्थर है, वो नीचे सेडिमेंट हो जाते हैं और जो बच जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, एफ्लुएंट, और जो नीचे बैठ गए हैं उसको हम क्या बोल रहे हैं, प्राइमरी स्लज। अब जो एफ्लुएंट होता है उसको हम आगे जो है सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए भेज देते हैं। अब देखते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट में क्या होता है। तो याद आपको रखना है सेकेंडरी ट्रीटमेंट को हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट कहते हैं। क्यों इसका नाम हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट रख रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर हम माइक्रोब्स का इस्तेमाल करने वाले हैं।
तो जो आपका प्राइमरी एफ्लुएंट था उसको हमने एक अलग से टैंक के अंदर पास कर दिया है, जिसको हम एरिएशन टैंक कहते हैं। एरिएशन टैंक के अंदर वो जो पानी है उसको हम लगातार एजिटेट करते हैं मैकेनिकली और इसके अंदर एयर को हम पंप करते हैं। इसीलिए इसका नाम एरिएशन टैंक है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एयर को हम ऐड कर रहे हैं। एयर एयर यानी ऑक्सीजन। तो इसके अंदर जो हेट्रोट्रोफिक बैक्टीरिया थे उनको ऑक्सीजन मिली है, जो भी माइक्रोब्स थे वो अब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में अपनी मल्टीप्लिकेशन करते हैं, ग्रोथ करते हैं। देखो इस जो है टैंक में अब वेस्ट वाटर है। वेस्ट वाटर में हमारा ऑर्गेनिक वेस्ट तो पहले से ही है, साथ में हमारे पास बैक्टीरिया हैं जो इस ऑर्गेनिक वेस्ट के ऊपर अपना डिपेंड होंगे फूड के रूप में। अब हमें इन बैक्टीरिया को ऑक्सीजन दे दिया है तो जितना ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा इतना ही ज़्यादा ये बैक्टीरिया इस ऑर्गेनिक वेस्ट को डिकम्पोज करेंगे, इसको यूज करेंगे खाने के रूप में और ऑर्गेनिक वेस्ट को न्यूट्रलाइज करेंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जैसे ही हमने एरिएशन टैंक में एयर को जो है पंप किया है तो जो माइक्रोब्स जो होते हैं वो फ्लॉक्स के अंदर डेवलप हो जाते हैं। फ्लॉक्स क्या होते हैं? तो फ्लॉक्स की डेफिनेशन होती है कि भाई जो बैक्टीरिया होते हैं वो फंगस के फिलामेंट्स के साथ एक मैश लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इसको फ्लॉक्स कहते हैं। मान लीजिए ये जो आपके फंजाई होते हैं उसके फिलामेंट है और ऐसा जाल, और इसके बीच बीच में आपके बैक्टीरिया आकर के फंस गए हैं, तो ये एक मैश लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है जिसको हम फ्लॉक्स कहते हैं। फ्लॉक्स में बैक्टीरिया और फंजाई। अब जब ये फ्लॉक्स बन रहा है तो इसका मतलब वहाँ पर बैक्टीरिया और फंगस की ग्रोथ हो रही है और ग्रोथ होने के दौरान ये ऑक्सीजन को कंज्यूम कर रहे हैं और जो आपके ऑर्गेनिक वेस्ट हैं वाटर में उसको भी कंज्यूम कर रहे हैं, यानी ऑर्गेनिक वेस्ट को कम कर रहे हैं। लिखा हुआ है while growing these microbes consume the major part of the organic matter in the effluent. Effluent में जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट है उसको ये कंज्यूम कर लेते हैं। जितना ज़्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट कम होगा उतनी ही बीओडी कम हो जाती है। बीओडी के बारे में आप समझेंगे। बीओडी यानी कितनी ऑक्सीजन आपको चाहिए एक लीटर पानी में जितना भी ऑर्गेनिक वेस्ट है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो the amount of oxygen that would be consumed, कि भाई कितनी ऑक्सीजन लग जाती है if all the organic matter in one litre of water. एक लीटर वाटर में जितना भी ऑर्गेनिक मैटर है वो बैक्टीरिया के द्वारा ऑक्सीडाइज किया जाए तो उसमें जितनी ऑक्सीजन लगती है वो उस वाटर सैंपल की बीओडी है। तो याद आपको रखना है जितनी ज़्यादा बीओडी रहती है उतना ही ज़्यादा जो है पॉल्यूशन होगा, जितनी ज़्यादा बीओडी उतना ही ज़्यादा पॉल्यूशन। बीओडी का मतलब उसमें ज़्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट है उतनी ही ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए तो उसकी बीओडी ज़्यादा है, जितनी ज़्यादा बीओडी उतना ही ज़्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट उतना ही ज़्यादा पॉल्यूशन। तो बीओडी जितनी ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा पॉल्यूटिंग पोटेंशियल होगा। अब ये आपका जो है प्राइमरी ट्रीटमेंट के बाद जो है सेकेंडरी ट्रीटमेंट था जो कि अब कंप्लीट हो जाता है। तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट में हमने एरिएशन टैंक में जो है फ्लोक्स बन गए हैं और बीओडी जो है कम हो गई है। अब इसको हम अगले जो है सेटलिंग टैंक के अंदर भेजते हैं। सेटलिंग टैंक में ये जो सारा आपका सेकेंडरी ट्रीटमेंट का एरिएशन टैंक में था उसको हमने इसमें डाल दिया है। अब ये सेडिमेंट होने के लिए छोड़ देंगे। सेडिमेंट के टाइम जो नीचे बैठ जाएगा वो फ्लॉक्स होंगे और जो ऊपर बच जाएगा वो आपका प्राइमरी एफ्लुएंट, सॉरी ये एफ्लुएंट रहेगा। एफ्लुएंट यानी साफ पानी ऊपर है और जो आपके फ्लॉक्स हैं वो नीचे बैठ गए हैं। फ्लॉक्स को हम एक्टिवेटेड स्लज कहेंगे। अब ये जो एक्टिवेटेड स्लज होता है इसको वापस से हमारे एरिएशन टैंक में भेज दिया जाता है ताकि आने वाले जो टाइम के अंदर जो पानी आएगा उसको साफ़ करने के लिए भी फ्लॉक्स अपने को चाहिए, तो वो फ्लॉक्स यहाँ से मल्टीप्लाई कर सकते हैं उसमें। अब जो पार्ट बच गया है तो हमारा एफ्लुएंट था उसको तो हम रिवर में या नेचुरल वाटर बॉडीज में छोड़ देंगे। जो फ्लॉक्स का बचा हुआ पार्ट है उसको हम एन एरोबिक स्लज डाइजेस्टर में भेज देते हैं। एन एरोबिक स्लज डाइजेस्टर एक एन एरोबिक चैम्बर है जिसके अंदर ये सारे फ्लॉक्स को हमने रख दिया है और इसके अंदर अब हमारे अलग-अलग बैक्टीरिया हैं जो इन फ्लॉक्स को डिकम्पोज कर देंगे, मार देंगे और इनके डिकम्पोजिशन के दौरान ही यहाँ पर अलग-अलग गैसेज निकलती हैं जिसको हम बायोगैस कहते हैं। बायोगैस के अंदर मेनली कौन आता है आपका methane, hydrogen sulphide and carbon dioxide. तो याद आपको रखना है बायोगैस बनती है एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर में। कब बनती है? जब आपने फ्लॉक्स इसमें रख दिए हैं और उन फ्लॉक्स को एनारोबिक बैक्टीरिया डिकम्पोज कर रहे हैं, उस दौरान बायोगैस बनती है। और ये बायोगैस एक इनफ्लामेबल होती है तो इसको हम यूज़ कर सकते हैं। जो एफ्लुएंट आपका बना था सेकेंडरी ट्रीटमेंट में उसको हमने नेचुरल वाटर बॉडीज़ के अंदर रिलीज़ कर दिया है। अब यहाँ पर आपको एक एरियल व्यू दिखाया हुआ है कि भी कैसे आपका जो है एफटीपी दिखता है। तो एफटीपी के बारे में अब यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि भाई एफटीपी हमारे इतना इम्पोर्टेंट होता है ये बैक्टीरिया कि ऐसी जो है कोई भी टेक्निक आज तक नहीं आई है जो इसका जो है कंपेयर कर सकते हैं। किसी टेक्निक का इतना रोल नहीं है कि वो इतने ज़्यादा पानी को एक बार में साफ़ कर सके। इसके बाद हमारा है कि लगातार पॉपुलेशन बढ़ रही है शहरों में लोगों की, तो ज़्यादा ह्यूमन वेस्ट बनता है, ज़्यादा सीवेज बनता है, तो उसको उस सीवेज को जो है ट्रीट करने के लिए इतनी ज़्यादा मात्रा में एफ टी पीज़ नहीं बन रहे हैं। उसके बाद लास्ट टॉपिक है कि भाई हमारे ministry of environment and forest ने गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान नाम के दो जो है प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे, जिसके अंदर गंगा और यमुना जो रिवर है उसके आसपास ज़्यादा मात्रा में एफ टी पी बने ताकि वहाँ पर डायरेक्ट हम सीवेज को इन नदियों के पानी के अंदर ना ऐड कर सके, ताकि इसका पोल्यूशन कम हो। तो बेटा ये है आपका sewage treatment plant, sorry sewage treatment plant. और यदि इसके बारे में कोई आपको डाउट है तो पूछ सकते हैं। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें।